Hello everyone, in news programme में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं आतिफा काजी। तो आज का हमारा टॉपिक थंबनेल से आपको पता है कि ये इकॉनमी से जुड़ा हुआ होने वाला है, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बैड बैंक के ऊपर बात होने वाली है। तो बैड बैंक के ऊपर जो बात होने वाली है वो क्या है खबर? दरअसल बैड बैंक जल्द ही लॉन्च होने वाला है। तो ये माना जा रहा है कि जो बैड बैंक है वो करीब 27 अरब डॉलर का जो NPA है उसके भार को संभालेगा। अब यहाँ बैड बैंक की बात हो रही है, NPA की बात हो रही है, तो बैड बैंक को समझें इससे पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि NPA आखिर क्या है और NPA के भार को ये किस तरीके से संभालेगा बैड बैंक्स जो है। तो इन्हीं सब पर हम बात करें, अब समझते हैं पहले, तो हम स्टेप बाय स्टेप सब चीज़ों को समझेंगे। तो पहले ये समझ लें कि NPA आखिर होता क्या है। तो दरअसल सिंपल एकदम भाषा में समझे तो NPA वो ऋण होता है जो किसी भी, अगर किसी ने कोई लोन लिया है किसी भी तरीके का बैंक से और वो चुकाया नहीं जाता किसी भी, चाहे उसकी इंस्टॉलमेंट हो या किसी भी रूप में, तो वो बैंक के पास अगर वो जो लोन है, लोन की राशि है वो वापस नहीं आती और इसके लिए एक तय समय सीमा है 180 दिन। अगर 180 दिन तक कोई भी किसी भी तरीके से वो जो लोन है वो वापस नहीं आता तो उसको NPA की कैटेगरी में डाल दिया जाता है। यानी कि अगर उसकी ये उम्मीद है कि वो अब वापस आएगा ही नहीं तो इतने टाइम पीरियड के बाद उसे NPA बना दिया जाता है, NPA की कैटेगरी में डाल दिया जाता है। अब इस NPA को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, Substandard assets, डाउटफुल एसेट्स और loss assets. ये इसकी तीन कैटेगरी हैं जिसमें इसको डिवाइड किया जाता है। अब अग, ये इतना ज़्यादा जो NPA की हम बात कर रहे हैं तो ये किस तेज़ी से, अगर इसकी अभी की स्थिति की बात करें तो आरबीआई ने इस पर एक रिपोर्ट जारी की, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। उसमें क्या कहा कि सितंबर 2020 में जितना NPA था उसके मुकाबले सितंबर 2021 में ये NPA कितना बढ़ने की आशंका है, 7.5% बढ़ने की, और कितना हो जाएगा 13.5%, यानी ये इतनी तेज़ी के साथ ये बढ़ने की आशंका है NPA के। और इसी के अलावा एक और रिपोर्ट है केवी कामत की। तो अब क्योंकि जैसे पेंडेमिक का असर सभी जगह पर बहुत ज़्यादा छाया हुआ, अर्थव्यवस्था पर बहुत ज़्यादा असर कर रहा है, तो इसी से रिलेटेड ये केवी कामत की जो रिपोर्ट है वो ये कहती है कि महामारी के बाद से जो कॉरपोरेट सेक्टर है उसका जो कर्ज है वो पंद्रह दशमलव पाँच दो लाख करोड़ रुपए का हो गया और इसी की वजह से उस सेक्टर में बहुत ज़्यादा तनाव की स्थिति है। तो हम ये देख सकते हैं कि किस तेज़ी के साथ जो NPA बढ़ रहा है और ये कितना ज़्यादा होता जा रहा है। अब ये NPA बढ़ रहा है लेकिन इसका असर क्या होता है, हमारी इकॉनमी पर असर क्या होता है, तभी तो हम समझेंगे कि क्यों इतना ज़्यादा तनाव बढ़ा रहा है या क्यों इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है कि इसके लिए बैड बैंक बनाया जा रहा है। बैड बैंक को भी आगे समझेंगे। तो अब जब बैंक्स के पास पैसा वापस नहीं आएगा, जब वो लोन देते हैं किसी को और वो पैसा वापस नहीं आएगा तो उससे क्या है कि वो आगे किसी और को नए लोन्स नहीं दे पाएंगे। अब अगर किसी को अपना कोई नया बिजनेस करना है या अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए पैसा चाहिए या किसी भी तरह से जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसके लिए पैसा चाहिए, तो बैंक्स वो नए लोन्स जो है वो लोगों को नहीं दे पाएंगे। अब जब लोगों को पैसा नहीं मिल पाएगा तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है वो थम जाएंगी और जो अर्थव्यवस्था है उसकी विकास की रफ्तार वो धीमी पड़ जाएगी। तो जब अर्थव्यवस्था की रफ्तार, आर्थिक विकास नहीं हो पाएगा पूरी तरीके से, तो उससे क्या है, बेरोजगारी की समस्या होगी और सभी सेक्टर्स पर हर जगह पर उसका असर पड़ेगा, क्योंकि जब इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होगा तो और चीज़ों का विकास कैसे हो पाएगा। तो ये एक पूरा एक चक्र सा बन जाएगा कि सिर्फ एक NPA के बढ़ने से उसका असर किस तरीके से पूरी अर्थव्यवस्था को, जो देश की अर्थव्यवस्था है उसको धीमा करता चला जाएगा। तो ये सब इसका प्रभाव हुआ। अब बात करते हैं हम बैड बैंक की, कि बैड बैंक जो होता है वो क्या होता है, पहले क्या है उसको समझें, फिर किस तरीके से इसके लिए ज़रूरी है उसको समझेंगे। तो बैड बैंक जो है वो इन बैड लोन्स या जो NPA है इसके लिए एक एग्रीगेटर का काम करेगा। ये क्या करेगा कि जो बैंक्स हैं उनका NPA है उसको ख़रीद लेगा और उसको, अब जैसे मान लीजिए किसी बैंक के ऊपर 50 करोड़ का NPA है तो ये क्या करेगा, उसको 30 करोड़ में ख़रीद लेगा, लेकिन उसमें एक कुछ अमाउंट इनको कैश के रूप में देगा और कुछ जो है बैंक्स को सिक्योरिटी रिसीट के तौर पर देगा। तो उसमें अब इसने 30 करोड़ में ख़रीद लिया, अब ये ख़रीदने का काम कौन करेगी, ये ख़रीदने का काम करेगी एआरसी और इसके मैनेजमेंट का काम करेगी एएमसी। इन दोनों की जो प्रस्ताव है वो 2021-22 का जो बजट था उसमें वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इसका प्रस्ताव रखा था। तो एआरसी यानी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी ये खरीदेगी बैंक से और इसका मैनेजमेंट का काम करेगी एसेट मैनेजमेंट कंपनी। तो ये बैंक से उनका NPA खरीद लेगा।
अब इसको खरीदने के बाद जो ये बैंक्स जो खरी, जो बैंक से NPA खरीदा जाएगा तो उसकी ज़रूरत क्यों है? अगर अब हम देखें तो उसकी ज़रूरत इसलिए है कि जैसे अब महामारी का असर बहुत ज़्यादा हो रहा है तो महामारी के असर की वजह से उसका सीधा सीधा असर NPA पर आ रहा है। NPA में बढ़ोतरी हो रही है। क्यों? क्योंकि लोगों के पास रोज़गार नहीं है। रोज़गार नहीं है तो जो उन्होंने लोन्स लिए हैं वो देंगे कैसे? अगर हम पहले की बात करें, हालांकि जो NPA है वो पहले भी बहुत ज़्यादा था, लेकिन इस महामारी ने उसे और ज़्यादा बढ़ा दिया। अगर हम पहले की बात करें तो हमने पिछले काफ़ी टाइम में कई सारे केसेस देखे, जैसे पंजाब नेशनल बैंक का मेहुल चौकसी का देखा, विजय माल्या का देखा, येस बैंक का देखा कि किस तरीके से NPA ने इतना ज़्यादा अर्थव्यवस्था को प्रभावित किया और लोगों को प्रभावित किया। तो महामारी से जो है NPA और ज़्यादा बढ़ गया है, इसमें और ज़्यादा बढ़ोतरी हुई है क्योंकि लोगों के पास रोज़गार नहीं है। और इसी से जो वित्तीय प्रणाली है, जैसे केवी कामत की रिपोर्ट की हम बात कर रहे थे, तो केवी कामत की रिपोर्ट में ये बताया कि जो कॉर्पोरेट सेक्टर है उसका किस तरीके से जो कर्ज है वो तेज़ी के साथ बढ़ा है। तो ये वित्तीय प्रणाली के जो तनाव है इसकी समस्या भी इसी से, इसी को देखते हुए बैड बैंक की जो ज़रूरत है महसूस की जा रही है। और सबसे बड़ी बात, क्योंकि बैंक से NPA खरीदा जाएगा तो इससे क्या है, जो बैंक्स हैं उनको NPA से छुटकारा मिल सकेगा और वो लोगों को नए लोन्स दे सकेंगे और जिस तरीके से जो अपने कार्य हैं उनको सुचारू ढंग से कर सकेंगे। तो इन्हीं सब ज़रूरतों को देखते हुए बैड बैंक की जो कॉन्सेप्ट है उसको अपनाया जा रहा है। हालांकि अगर बैड बैंक का कॉन्सेप्ट की बात करें तो ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है और बहुत सारे देशों में ये पहले से ही चल रहा है, अमेरिका वगैरह में तो वहाँ पहले से ही चल रहा है और इसके साथ साथ अच्छे तरीके से काम भी कर रहा है। तो अब जो भारत है, भारत भी इस कॉन्सेप्ट को, बैड बैंक के कॉन्सेप्ट को अपना रहा है इन्हीं सब ज़रूरतों को देखते हुए। तो अब ये बैड बैंक की ज़रूरत हुई, लेकिन जैसे हम NPA के पहले भी बात कर रहे थे कि महामारी से पहले भी और NPA बढ़ता रहा है, काफ़ी टाइम से बढ़ रहा है, तो क्या इसके लिए कोई उपाय नहीं किए गए? बिल्कुल किया गया। क्या किया गया कि इसके लिए इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड लाया गया 2016 में। इसका क्या काम था कि अगर कोई किसी बैंक का जो NPA है तो उसके उगाही के लिए, उसको वसूलने के लिए क्या करता था कि जो भी ऋणी है अगर वो नहीं दे पाता तो, और वो NPA घोषित हो जाता है उसका जो ऋण है, तो उस ऋणी की जो प्रॉपर्टी है, पहले उस ऋणी को दिवालिया घोषित करे, उसको जो भी है वो ऋणी उसको दिवालिया घोषित किया और फिर एक पूरे प्रोसेस के तहत जो उसकी संपत्ति है उसको नीलाम करे, नीलाम करके जो भी उससे पैसा है उससे उसको अपने ऋण को वसूलने का काम करता था। तो ये आईबीसी के जरिए ताकि नुकसान की भरपाई हो सके, जो बैंक्स को नुकसान है वो उसकी भरपाई उस नीलामी के जरिए की जा सके। तो इसी के साथ साथ इसमें क्या किया गया, NCLT यानी नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल और साथ साथ NCLAT का भी प्रावधान किया गया, इसको बनाया गया इसके अंदर। तो ये एन, अब हम बात करें कि अगर आईबीसी मौजूद है और वो इस तरीके से अपना जो नुकसान है उसकी भरपाई कर सकता है तो बैड बैंक्स की ज़रूरत क्यों है? दरअसल अगर हम आईबीसी की बात करें तो एक्सपर्ट्स का कहना है कि आईबीसी में क्योंकि जो केसेस हैं वो पहले ही इतने ज़्यादा पेंडिंग है, हालांकि इसकी शुरुआत बहुत अच्छे तरीके से हुई, लेकिन अब इसकी जो प्रक्रिया है वो कहीं ना कहीं सुस्त पड़ रही है और इसकी जो लंबे कानूनी प्रक्रिया है उसके चलते और जो केसेस हैं वो इतने ज़्यादा पेंडिंग हैं, इतना ज़्यादा बोझ है उसके ऊपर, तो इसको देखते हुए ये प्रक्रिया पूरी तरीके से काम नहीं कर पा रही है। तो इसी को देखते हुए अब बैड बैंक्स का जो कॉन्सेप्ट है वो अपनाया जा रहा है। तो ये बात हुई इसकी। अब बैड बैंक्स की, बैड बैंक की बात हो रही है, हमने उसकी ज़रूरत देख ली कि क्या ज़रूरत है। तो जाहिर बात है कि जो विशेषज्ञ हैं वो कुछ इसके पक्ष में होंगे और कुछ विपक्ष में भी होंगे। तो इसके दोनों तर्कों को हम समझेंगे कि इसके पक्ष में क्या तर्क है और किसके विपक्ष में क्या तर्क है। तो अगर हम पक्ष की बात करें तो जो विशेषज्ञ हैं उनका ये मानना है कि जब बैड जो बैड बैंक है जब वो NPA खरीद लेगा बैंकों से तो उनकी बैलेंस शीट में सुधार हो जाएगा और बैलेंस शीट में सुधार होगा तो वो लोगों को नए नए जो ऋण है वो भी दे सकेंगे, आगे उनको NPA से मुक्ति मिल जाएगी, उनका NPA उतर जाएगा, तो आगे अपना जो भी कार्य है बैंक्स उसको सुचारू ढंग से करेंगे, सही तरीके से कर सकेंगे। अर्थव्यवस्था में फिर से जब लोगों को नए लोगों को और लोगों को लोन मिलेगा तो आर्थिक विकास भी हो सकेगा। तो इस तरीके से ये इसमें सहायक होंगे और जो बैड एसेट है उसको गुड एसेट बनाने में मदद मिलेगी। अब तक जो बैड एसेट था वो गुड एसेट बन जाएगा। साथ अर्थव्यवस्था की रफ्तार में तेजी आ जाएगी क्योंकि लब जब लोगों को ऋण मिलने लगेगा, जो पैसा है वो लोगों को मिलने लगेगा, तो जाहिर बात है अर्थव्यवस्था का विकास होगा, आर्थिक विकास होगा। तो ये सारी बातें होंगी। और अंतर्राष्ट्रीय उदाहरण भी दिए जा रहे हैं, जैसे मैंने कहा कि ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, अमेरिका वगैरह और कई सारे देशों में पहले से ही बैड बैंक्स काम कर रहे हैं और बहुत अच्छे ढंग से काम कर रहे हैं। तो इसका जो इंटरनेशनल लेवल पर अगर देखें तो इसको भी जो विशेषज्ञ मान रहे हैं कि वहाँ भी अच्छे ढंग से काम कर रहे हैं, तो हमारे यहाँ भी बहुत अच्छे ढंग से ये पूरी तरीके से काम करेगा और जिस उद्देश्य से इसको बनाया जा रहा है उसकी पूर्ति में सहायक भी होगा। अब पक्ष है तो विपक्ष की जैसे हम बात करते हैं तो विपक्ष को भी देखते हैं कि इसके विपक्ष में क्या तर्क दिए जा रहे हैं। तो जो विशेषज्ञ हैं, जो आलोचक हैं, उनका ये कहना है कि सरकार पहले से ही एक कठिन वित्तीय संकट से गुजर रही है, क्योंकि ये जो महामारी को देखते हुए एक वित्तीय संकट आ गया है तो इससे गुजर रही है और इसके अलावा राजकोषीय घाटा भी है सरकार के पास। तो इस ऐसे टाइम पर एक नए सिस्टम को बनाया, एक नया सेटअप बैंक, जो बैड बैंक है उसका नया सेटअप, तो ये और ज़्यादा खर्चों को बढ़ाएगा। एक नए सिस्टम को तैयार करने के लिए खर्चों की ज़रूरत होती है, पैसों की ज़रूरत होती है, तो वो उसमें एक एक्स्ट्रा खर्च बढ़ जाएगा जिसकी की ज़रूरत नहीं है, वो ऐसा मानते हैं।
और अगर बैड बैंक बनाया जाता है तो उन आलोचकों का ये मानना है कि ये कोई समस्या का समाधान नहीं है, ये सिर्फ एक स्थानांतरण है। यानी कि NPA जो है अभी वो बैंक्स के पास था, अब वो बैड बैंक के पास चला जाएगा, क्योंकि बैड बैंक जो है वो कुछ पैसों में ख़रीद लेगा, लेकिन जब वो बैंक्स ही उस पैसे को वसूल नहीं पा रहे तो अगर बैड बैंक भी वसूल नहीं पाता है, क्योंकि NPA अगर ख़रीद लिया तो उसको वसूलने की जिम्मेदारी बैड बैंक की, तो बैड लेकिन अगर बैड बैंक भी उसको वसूल नहीं पाया तो फिर क्या होगा? जैसे 50 करोड़ की हम बात कर रहे थे, 30 करोड़ में ख़रीद लिया, तो अगर उसको पूरे पैसे मिल जाते हैं तो 20 करोड़ का फ़ायदा, लेकिन अगर नहीं मिलता तो क्या होगा? तो तो उसको पूरा पूरा घाटा है। और ऐसे में एक और प्रॉब्लम है कि वो पैसा कहाँ से आएगा, जो पूंजी संग्रहण है वो कैसे होगा, पूंजी इकट्ठा करने का कि किस तरीके से पैसा लाया जाएगा। और दूसरा ये कि जो ये किस तरीके के कर्ज हैं उनको NPA में शामिल करके बैड बैंक खरीदेगा, किस तरीके के, किस कौन से NPA खरीदे जाएंगे, इस कैटेगरी में रखे जाएंगे। तो ये सारी समस्याएं हैं, ये सारे विपक्ष में तर्क दिए जा रहे हैं। और एक पूरी स्पष्ट प्रक्रिया की कमी है, यानी कि जो जैसे हम बात कर रहे थे कि चीज़ें साफ नहीं है कि किस तरीके के जो NPA हैं वो इसके अंदर शामिल होंगे, किस तरीके के नहीं होंगे, तो ये किसी तरह की कुछ क्लैरिटी नहीं है। साथ साथ उनका ये मानना है कि चलो बैड बैंक बना रहे हैं, लेकिन जब पहले से ही रिकैपिटलाइजेशन की जो सिस्टम है वो है मौजूद, तो फिर इस नए सिस्टम की क्या ज़रूरत, नए कॉन्सेप्ट की क्या ज़रूरत है? क्योंकि जब बैंकों का NPA बढ़ता है तो सरकार रिकैपिटलाइजेशन करती है बैंकों का, तो अगर वो पहले मौजूद है तो फिर इसकी क्यों ज़रूरत है बैड बैंक की? तो ये उनका तर्क है। और साथ साथ इससे अगर ये भी होते हुए बैड बैंक भी बन जाते हैं तो इससे क्या होगा कि जो बैंक्स हैं वो अभी तक जिस तरीके से जब लोन्स देते थे तो उसमें इतनी कमियां, इतनी लापरवाही कि NPA इतना तेज़ी के साथ बढ़ रहा है, तो ऐसे में क्या होगा जब उनका NPA बैड बैंक्स ले लेंगे तो उससे उनमें कहीं ना कहीं लापरवाही और ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि उनको तो NPA बिक जाएगा उनका, तो उनको पैसा मिल जाएगा, तो इससे कहीं ना कहीं एक नैतिक जोखिम की भी समस्या सामने आ जाएगी। तो कई आधार हैं जिनके आधार पर जो आलोचक हैं इसके विपक्ष में हैं, बैड बैंक के विपक्ष में। अब कुल मिलाकर अगर हम बात करें, जो हमने बैड बैंक के सारी ज़रूरतें देखी, उसका लाभ देखा कि किस तरीके से वो बैंकों के बहाली में, कि यानी बैंक सही तरीके से काम कर सकें या अर्थव्यवस्था की रफ्तार को तेज़ कर सके, इन सब में किस तरीके से सहायक हो सकता है। तो हाँ, बेशक जो बैड बैंक है वो एक बेहतर उपाय है।
लेकिन साथ साथ ये भी ज़रूरत है कि जो भारत का जो बैंकिंग सिस्टम है उसकी जो संरचनात्मक समस्याएं हैं उनको भी सुधार किया जाए, उनको भी, उनके ऊपर भी ध्यान दिया जाए, यानी पूरे बैंकिंग सिस्टम की जो संरचनात्मक समस्या है उसको सुधारा जाए। तो यानी समग्र सुधार की पूरी ज़रूरत है, न सिर्फ बैड बैंक की बल्कि पूरे तरीके से बैंकिंग सिस्टम में सुधार की ज़रूरत है। तो ये हमारा अभी निष्कर्ष था। अब प्रश्न देखिए, फिर आगे बात करते हैं। गैर निष्पादित परिसंपत्ति की समस्या से निपटने में बैड बैंक की भूमिका क्या होगी? क्या इसे एक स्थायी समाधान माना जाना चाहिए? विवेचना कीजिए। अभी जैसे हमने पक्ष और विपक्ष के तर्कों की बात की, तो उसी के आधार पर आप टटोल कर पूरे सही तरीके से इसको अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। और हाँ, इसके लिए पूरा इसको बहुत अच्छे से समझने के लिए आप ऑडियो आर्टिकल भी देख सकते हैं बैड बैंक के ऊपर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया गया है। तो उसको भी पूरा अच्छे से समझ के, इसके ज़रिए पूरा कॉन्सेप्ट को समझ के आप इसको, इस प्रश्न को लिखने की अच्छे से तैयारी कीजिए। तो अच्छे से पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए और अपने प्रश्नों को लिखने के बाद उसका मूल्यांकन ज़रूर करें कि जिस तरीके से आप प्रश्न लिखते हैं कितना उसमें सुधार आपने किया है, तो वो आपको खुद पता चल सकेगा। तो मिलेंगे अगले प्रोग्राम में किसी नए और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।